दोस्तों, आज बहुत ही इम्पोर्टेंट कुछ लोग मेरे से पूछते हैं, मेरे व्यूअर्स वगैरह यूट्यूब पर हारमोनियम सीखने में कितना टाइम लगता है। तो इसी संबंध में मैं कुछ अपना प्रकाश डालूँगा, अपना जो एक्सपीरियंस है वो आप लोगों के सामने रखूँगा ताकि आप लोग समझें, जो सीखने का प्रयास कर रहे हैं उनको एक सांत्वना मिलेगी, उनको एक धैर्य मिलेगा कि आखिर वो सीखेंगे। दोस्तों, आप मायूस ना हो, सब लोग जो प्रयास कर रहे हैं हारमोनियम अवश्य सीखेंगे, एक ना एक दिन सीखेंगे। तो आइए मैं कुछ एक बातें बताऊंगा जो इम्पोर्टेंट है और उसमें क्या होना चाहिए हमारे अंदर। दोस्तों, हारमोनियम सीखना बहुत ही सिंपल है, इतना ज़्यादा टफ नहीं है। हारमोनियम सीखना आपके म्यूज़िकल इंटेलिजेंस पर काफ़ी हद तक डिपेंड करता है। दोस्तों, ये आपके ऊपर है कि आप कितना अंडरस्टैंड करते हैं उस चीज़ को, संगीत को कितना समझते हैं। ये तो नेचुरली भी होता है कुछ लोगों में कि बहुत जल्दी पिकअप करते हैं। हारमोनियम सीखने के लिए एक साल भी लग सकता है, परंतु कई लोग कुछ महीनों में सीख जाते हैं। ये सब चीज़ें आपके रियाज के ऊपर निर्भर करती हैं। ये डिपेंड करता है आपके इंटरेस्ट के ऊपर, आपकी कितनी रुचि है, आपका कितना रुझान है हारमोनियम सीखने के प्रति, that is the deciding factor. शुरुआत में शास्त्रीय संगीत के अंतर्गत जो कुछ एक ठाट आते हैं, अलंकार आते हैं और कुछ बहुत ही ज़रूरी मुख्य मुख्य राग आते हैं, जैसे कि अलंकार तो सारे ही होते हैं, दस ठाट हैं, वो आपको एटलीस्ट इतना अंडरस्टैंड करना चाहिए कि कौन से ठाट में कौन कौन से नोट्स यूज़ किए जाते हैं। That is sufficient for you all. Second, you should practice alankar also. अलंकार तो बहुत सारे होते हैं और अलंकार जितने आपके पास आते हैं यूट्यूब पे बहुत मिल जाते हैं। That are very important to understand, to practice. और third thing is practicing of ragas. इसके बाद आपको राग तो सीखने ही होंगे। सीख देखिए, आप ये चीज़ नहीं सीखेंगे फिर भी आप थोड़ा थोड़ा हारमोनियम बजा सकते हैं, बट यदि आपको थोड़ा प्रोफेशनल टाइप से अपनी प्रिपेयरनेस करनी है तो आपको ये जो बेसिक थिंग्स हैं, दैट इज़ राग भी कुछ बेसिक है। फॉर एग्जांपल राग यमन रहा, राग भैरवी रहा, राग बिलावल रहा, ये बहुत ज़रूरी ज़रूरी राग है। राग भीम पलाशी, राग भोपाली और कई एक राग आ जाएंगे।
राग शिवरंजनी बहुत ही इंटरेस्टिंग राग है। तो ये सब आपको थोड़ा थोड़ा जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। और यदि आपको बहुत जल्द हारमोनियम सीखना है, आप थोड़े से अपने आप में ये कंफर्टेबल महसूस नहीं कर रहे हैं कि आप स्वयं के रियाज से सीख जाएँगे तो आपको कहीं ना कहीं कोई एक गुरु ले लेना चाहिए हारमोनियम के लिए टीचर की तलाश कर लेना चाहिए। आजकल ऑनलाइन पर बहुत टीचर मिल जाते हैं, क्योंकि मार्गदर्शन बहुत ज़रूरी है कोई चीज़ सीखने के लिए। आप, क्योंकि आपका कोई ये आपका एक इंटरेस्ट ही तो इस चीज़ में, लेकिन आपका कोई प्रोफेशन नहीं है। मास्टर होंगे अपने प्रोफेशन के, बट ये डिफरेंट सब्जेक्ट है म्यूज़िक सीखना, तो इसके डायरेक्शंस के लिए you should approach a guru, ताकि वो आपको सिखा सके, सही आपको दिशा निर्देश दे सके। ये तो आपको लिए बहुत ज़रूरी है। और नेक्स्ट थिंग आती है, आपका नित्य रियाज होना चाहिए। रियाज तो आपको नित्य ही करना है, ये नहीं कि आपने आज कर लिया फिर आप चार दिन छोड़ दिए, नहीं, रेगुलरली आपको रियाज करना है। आ, दो चार घंटे, दो घंटे तो एटलीस्ट करना ही चाहिए आपको। और उसमें क्या रियाज करना, आपको सिंपल सिंपल गॉड के भजन, डिवोशनल सॉन्ग्स, कुछ धुनें हैं मेरे चैनल पे बहुत धुनें मैं डालता रहता हूँ, म्यूज़िक धुनें, ट्यून्स बना बना करके, वो सब आप देख करके रियाज करें। उनको वैसे ही तो बजाना है, जो मैं उसका नोटेशन देता हूँ साथ में उसी को बजाना है, तो बहुत मधुर लगती हैं वो धुनें। और कुछ फिल्मी गीत जो आप गुनगुनाते हैं, गाते हैं घर में, उनको भी बजाने का प्रयास करें। ऐसे ही आप धीरे धीरे सीख जाएंगे। कोई ऐसी इतना डिफ़िकल्ट टास्क नहीं है कि आप प्रयास करें और फिर भी ना सीखें। ऐसा तो होता नहीं कि आप किसान खेत में कार्य करता है, चौबीस घंटे उसमें लगा रहता है, उसकी नज़र वहीं रहती खेत में, और उसकी साफ़ सफाई करना, ख़राब घास निकाल के बाहर फेंकता है, तो वो फसल भी उसकी अच्छी होती है। इसलिए हमें अलंकारों का रियाज करना, हमारे गले में जो डस्ट जमा हुआ है वो निखार लाने के लिए हमने गले की साफ़ सफाई तो ये आवाज़ से ही होगी, रियाज से ही होगी, अलंकारों के रियाज से। तो ऐसी ये बेसिक चीज़ें हैं, ये आपको रियाज कर लेना चाहिए। आप बहुत जल्द हारमोनियम सीखेंगे। आप ये गारंटी नहीं है कि आप साल में सीखें। आपका पहला इंटरेस्ट, आपकी रुचि कितनी है और आपकी कैचिंग पावर कितनी, आप कितनी जल्दी किसी सॉन्ग के नोटेशन को पकड़ते हैं। आपने अगर जो गाना है एक बार सुना, दो बार सुना और डिटो वैसे ही गा दिया, स्केल का छोड़ो, आप कहीं से भी गा दें, लेकिन वो उसमें स्केल के अकॉर्डिंग ही, तो आपने अगर यहाँ से शुरू किया पहली काली से तो वही नोट्स लगेंगे उसमें। अगर सारे गामा पादानी, अगर मैं तीसरी काली से बजाऊंगा तब भी सारे गामा पादानी लगेंगे, क्योंकि वो इसी हिसाब से फिर ऊंचाई पकड़ते जाएँगे, तो वो मायना नहीं रखता। लेकिन आप कितना सही गाते हैं, किसी भी स्केल पे गाइए, वो आपकी एक कला है, उस पर निर्भर करता है कि आप में इंटेलिजेंस कितना है, कितना अंडरस्टैंडिंग है आपके अंदर। तो कुछ लोग थोड़े तेज़ होते हैं, जल्दी सीख जाते हैं, कुछ लोग थोड़ा डिम होते हैं सीखने में। तो दोस्तों आप मायूस ना हो, आप बड़ी जल्दी सीखेंगे हारमोनियम, बस रियाज करें, मेरी यही सलाह है आपको। ये चीज़ें जो मैंने बताई इस ट्यूटोरियल में, इनका रियाज आदि आपने अभी तक नहीं किया तो आप रियाज करें और आप अच्छा हारमोनियम सीखेंगे।